अब हम लोग को ये लग रहा होगा ना, आप लोगों को ये चीज लग रहा है कि यार बहुत ही डिफिकल्ट होगी अब तो पढ़ाई। फिफ्थ वालों को तो खासकर ये चीज लग रही होगी कि यार अभी तक तो दो लाइन में आंसर्स लिख के नंबर मिल जा रहे थे, अब क्या होगा, क्योंकि English is the most spoken language in the world. इस दुनिया में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा है english. हम मेहनत करेंगे आप पे और आपको वादा है आप उस मेहनत का पूरा लाभ उठाएंगे, ठीक है, और बराबर की मेहनत आप भी करेंगे अपने साथ। टिक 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 टिक, सोचो सोचो टाई को हिंदी में क्या कहते हैं, नहीं पता यार, बचपन से हम लोग इसको टाई बोलते हैं, गले में बांधा निकल गया school. Hello students, welcome to the amazing platform of PhysicsWallah। मैं हूं आपकी english की एजुकेटर, ये साथ रहे अमर, हमारा नाम है अक्सा कंवर। हाँ जी बच्चों, सो बच्चों आज मैं आपके सामने क्यों आई हूं, आप लोग भी यही सोच रहे होंगे आज इस वीडियो में ऐसा क्या देखने को मिलेगा। आज हम लोग डिस्कस करेंगे अपनी पूरे साल की english की स्ट्रैटेजी, english को कैसे पढ़ना है। पहले तो भाई आज सबको बहुत ही बहुत मुबारक हो, ठीक है, आप सब एक ग्रेड ऊपर आ गए। फिफ्थ वाले बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप लोग सिक्स्थ में आ गए हैं। सिक्स वाले बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप लोग सेवेंथ में आ गए हैं। सेवेंथ वाले बच्चों को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप लोग एट में आ गए हैं। सब लोग बड़े हो गए हैं, ठीक है, एक ग्रेड हम लोग सब अपग्रेड हो गए हैं। अब हम लोग को ये लग रहा होगा ना, आप लोगों को ये चीज लग रहा है कि यार बहुत ही डिफिकल्ट होगी अब तो पढ़ाई। फिफ्थ वालों को तो खासकर ये चीज लग रही होगी कि यार अभी तक तो दो लाइन में आंसर्स लिख के नंबर मिल जा रहे थे, अब क्या होगा, अब तो तीन सेक्शंस में पेपर आएंगे हमारे, अब कैसे होगा, ओ गॉड इतनी टेंशन। नहीं लो टेंशन बच्चा, नहीं लो टेंशन, टेंशन की कोई बात ही नहीं है। देखो English is very very basic and important subject, ये तो देखो फैक्ट है, english बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है हमारा, ठीक है। अब हमको ये चीज देखना है हमें कैसे english से अपना तालमेल बैठा के रखना है, क्योंकि English is the most spoken language in the world. इस दुनिया में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा है english, ठीक है। और जैसे हमारे इंडिया में ही, इंडिया हमारा इतना बड़ा है, हमारी खुद की कंट्री इतनी बड़ी है, ठीक है। अब हम लोग जम्मू अगर जाते हैं ट्रेवल करके, तो वहां के लोगों को, हमको वहां की जो लोकल लैंग्वेज है ना वो हमें नहीं आती होगी। अगर हम महाराष्ट्र जाते हैं तो हमें मराठी नहीं आती होगी, है ना, हमें तो नहीं, मुझे तो नहीं आती मराठी, तो मैं नहीं कॉन्वर्सेट कर पाऊंगा। बट english ऐसी कॉमन लैंग्वेज है यार कि हम दोनों यार एकदम दोस्त की तरह बात कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह बच्चों english ना आप कहीं बाहर भी ट्रेवल करते हो, अगर इंडिया के बाहर भी कहीं ट्रेवल करते हो, तो उन लोगों को ना हमारी नेटिव लैंग्वेज, हमारी मदर टंग नहीं आती होगी, but what common language they also know and we also know is English, ठीक है। और english ऐसा कुछ भी नहीं, अगर आपने english में बोले बहुत इंटेलिजेंट हो, ऐसा कुछ भी नहीं है यार, ठीक है। जैसे हम हिंदी बोल लेते वैसे हम english भी बोल लेंगे, ठीक, कोई टेंशन की बात नहीं है। It's just that हम मेहनत करेंगे आप पे और आपको वादा है आप उस मेहनत का पूरा लाभ उठाएंगे, ठीक है, और बराबर की मेहनत आप भी करेंगे अपने साथ। तो इस साल के आखिरी में मैं बहुत ही श्योरिटी से बात कह सकती हूँ, आप सबको english पसंदीदा सब्जेक्ट में कन्वर्ट हो जाएगी और ये जो डर है ना english को लेके, ये पक्का निकल जाएगा। मैं बता रही हूँ, मेरा वादा है तुम लोगों से यार, ठीक है।
नाउ पहले आज हमारा टारगेट क्या है, टारगेट से अपन क्या समझता है, आज इस वीडियो को देखने के बाद यार हम लोग क्या क्या अचीव कर लेंगे, यार आज हम लोग क्या क्या मतलब समझ जाएँगे बढ़िया तरीके से, ठीक है। पहला टारगेट क्या है, English is our good old friend. Good old friend से हम लोग क्या समझते हैं बच्चों, गुड ओल्ड फ्रेंड से हम लोग ये समझते हैं english हमारी बहुत ही अच्छी पुरानी दोस्त है, ठीक है। आज इस वीडियो को देखने के बाद आपको इस चीज की तो क्लैरिटी हो जाएगी, ये दोस्ती आज की नहीं है, ये दोस्ती बचपन की है जो बचपन तक जाएगी, ठीक है। सेकेंड, सेक्शन वाइज होगा डिस्कशन, हम करेंगे सेक्शन वाइज डिस्कशन। जैसे हमारे सेक्शन होते हैं ना एग्जाम्स में सेक्शन आते हैं, section A, section B, section C, वैसे ही हम करेंगे डिस्कशन आज की इस वीडियो में। Tip to score 95% plus in English, tips दूँगी कैसे आप लोग 95% प्लस english में स्कोर कर सकते हैं। ट्रिक्स एंड ट्रिप, इसमें क्या होगा, मैं ट्रिक बताऊँगी कौन कौन सी ट्रिक होती है ना जहाँ पे एग्जामिनर का दिल फिसला तो फिसला, ठीक है, देगा नंबर यार, बम्पर नंबर देगा तुम लोग को, बम्पर वाला, बम्पर ऑफर सेल। पहले English is a good old friend पे हम लोग देखते हैं। यार ये बात हम कैसे कह सकते हैं कि English is our good old friend, ये चीज कैसे कह सकते हैं? ये देख रहे हो डायग्राम, ये क्या है, हमारी टाई है। क्या आपको ये पता है टाई को हिंदी में क्या कहते हैं? सोचो सोचो, टिक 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 टिक, सोचो सोचो, टाई को हिंदी में क्या कहते हैं? नहीं पता यार, बचपन से हम लोग इसको टाई बोलते हैं, गले में बांधा निकल गया स्कूल, बोलते हैं ना टाई। तो कभी सोचा हिंदी में क्या कहते हैं? नहीं सोचा, क्योंकि बचपन से हम लोग english वर्ड्स यूज कर रहे हैं अपनी डेली लाइफ में। बट जैसे जैसे हम लोग बड़े होते हैं ना, उस, उस लैंग्वेज को, english को इतना सोच लेते हैं, इतना ज्यादा डिफिकल्ट बना लेते हैं ना अपने यहाँ माइंडसेट में। सारा खेल माइंडसेट का है, ट्रस्ट मी बच्चों, सारा सा, सारा खेल ही माइंडसेट का है। दिमाग में बचपन में टाई बोलते थे, मम्मा ने सिखा दिया टाई, अब मम्मा उतनी फ्लुएंस नहीं है english में, तो आपको लगा english बहुत डिफिकल्ट सब्जेक्ट है। english बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। बचपन में टाई बोलते थे हम लोग, इसको क्या बोलते हैं बच्चों? बेल्ट। क्या आपने ये सोचा हिंदी में आप बेल्ट को क्या कहते हैं? नहीं, क्योंकि हम लोग बचपन से english वर्ड्स यूज कर रहे हैं। Moral of the story, English is our good old friend. हमारी लैंग्वेज हम बचपन से इस भाषा का प्रयोग कर रहे हैं अपनी असल जिंदगी में। ऐसा कुछ नहीं है कि english हमने अभी स्कूल्स में जाने के बाद ही बोलना सीखा है, बचपन से हम लोग english बोल रहे हैं। ये क्या है? स्केल बोल लो, रूलर बोल लो, ठीक है। अब इन सब वर्ड्स को, इन सब ऑब्जेक्ट्स को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं अपने को नहीं पता, अपने को कौन कौन से वर्ड्स आते हैं, अपने को इन लोगों के english के ही नाम आते हैं। अब ये क्या है? पैनल, जिसमें मैडम पढ़ा रही हैं। ये क्या है?
मैडम की पेन, या अगर ब्लैक कलर का हो तो इस पर मैं किसी लिखती चौक से, ठीक है। तो चौक को हिंदी में क्या कहते हैं? किसी ने सोचा? नहीं सोचा आपने। अभी आप लोग किस पे बैठे होगे? टेबल पे, बेड पे। ये सब क्या है? english वर्ड्स तो ही है, है ना, बचपन से बोलने वाले वर्ड्स जिसको हम लोग बचपन से उपयोग कर रहे हैं। और ऐसा कुछ नहीं है कि वर्ड बिल्कुल भैया टफ था, नहीं सीख पाए। नहीं यार, सीख गए, बिल्कुल सीख गए, टेंशन की कोई भी बात नहीं है। जैसे ही ये वर्ड्स इतने इजीली हम लोग बोल लेते हैं, उतनी ही इजीली हम लोग english में अच्छे नंबर भी स्कोर कर लेंगे। It's just that we need to change our mind set. अपने दिमाग में जो हमने एक गोल बना लिया ना, english टारगेट बना लिया, english, english में फुल नंबर आना इम्पॉसिबल, कुछ इम्पॉसिबल नहीं यार, कुछ भी तुम लोग के लिए तो पक्का कुछ इम्पॉसिबल नहीं है, ठीक है। नाउ अब हम क्या करेंगे बच्चों, अब हम करेंगे सेक्शन वाइज डिस्कशन। पहला देखो, पहले चीज तो ये कन्वर्ट, हमको ये चीज तो एकदम हम कंफर्म हो गए हैं, अपनी थिंकिंग में हम कन्वर्ट कर ले रहे हैं। english टफ तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि काफी वर्ड्स ऐसे हैं english के जो हम बचपन से बोल रहे हैं, और ऐसा कुछ नहीं कि हमको उनका हिंदी वर्जन पता है, ठीक है, पता होगा अभी कुछ वर्ड्स का तो, बट ऐसा नहीं उसका हम लोग english ही ज्यादातर वर्ड्स हम लोग यूज करते हैं उन चीजों को लेकर, ठीक है। काफी चीजें ऐसे हैं अपने आसपास, कैमरा हो गया, ठीक है, टेबल हो गई, चेयर हो गई, ये सब चीजों पे मतलब हम लोग चेयर को कुर्सी बोलते हैं, बट हम लोग मतलब जनरली क्या हम लोग प्रेफर करते हैं, चेयर बोलना, ठीक है। वैसे ही ये चीज तो कंफर्म होगी कि ऐसा नहीं कि english बहुत टफ है, बचपन से सब बच्चे english बोलते चले आ रहे हैं। What is your name, my name is this, my name is Priyanka, my name is Ajay, my name is Anil. हम लोग बचपन से ये सब वर्ड्स बोलते चले आ रहे हैं नॉर्मल। मतलब किसी ने पूछा बच्चा क्या नाम है आपका, तो हम लोग क्या बोलते हैं, मम्मी क्या बोलती, tell your name, tell your name, नाम बताओ अपना, नाम बताओ, नेम, है ना। तो नेम हम ज्यादा प्रेफर करते हैं, ठीक है। बचपन में हम लोग कवर करते थे अपनी बुक्स पे, अभी भी कवर करते हैं, तो उसमें नेम स्लिप होती है, ठीक है, उसमें नेम, क्लास, सेक्शन, सब्जेक्ट, सब english में ही तो मेंशन है। ऐसा कुछ नहीं english टफ है, english बिल्कुल भी टफ नहीं है, यकीन मानो मेरा। अब आगे बढ़ते हैं, सेक्शन वाइज करते हैं पहले डिस्कशन, ठीक है। और मैं बता रही पूरे साल जुड़ जाओ ना, यकीन हो गया english टफ नहीं ना, नाम बदल लूंगी अपना, वादा रहा तुम लोगों से मेरा। देखते हैं सेक्शन, एग्जाम में कैसे सेक्शंस आएंगे हमारे। पहला सेक्शन क्या है हमारा, रीडिंग, दूसरा writing and section A is reading, section B is writing and section C is literature. Section A जो हमारा होता है, पहले हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। सेक्शन ए हमारा क्या होता है, बहुत ही ज्यादा क्या होता है बच्चों, टाइम कंज्यूम करता है, ठीक है। जब एग्जाम में अपने को क्वेश्चन पेपर मिलेगा उसमें सबसे पहले क्या होगा, सेक्शन ए। इसमें क्या होता है, एक अनसीन पैसेज होता है, ठीक है, बिना देखा हुआ पैसेज। उसमें क्या करना होता है, हमको आंसर्स करने होते हैं। कभी भी पेपर मिले इधर उधर सेक्शन बी करे, सेक्शन सी करे, नहीं यार, पहले सेक्शन ए करो, पहले सेक्शन ए करो, क्योंकि बहुत ही ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है वो, ठीक है। उसको एक बार कर लोगे ना, उसमें क्या होता है, बड़े बड़े नंबर मिलते हैं बढ़िया, ठीक है, खुले नंबर मिलते हैं आपको, क्योंकि एग्जामिनर जब चेक करता रहता है कॉपी, उसका एक माइंडसेट हो जाता है कि ठीक है एक बच्चे ने ये आंसर लिखा है, इसका करेक्ट आंसर ये है, तो जैसे उसको ना हर आंसर स्क्रिप्ट में वो आंसर्स मिलते जाते हैं, वो फुल फुल नंबर देता जाता है, ठीक है। अभी अगर वो अचानक से आपने सेक्शन बी अटेम्प्ट कर लिया है पहले और उसका माइंडसेट सेक्शन ए के तरफ है और वो सेक्शन बी देख रहा है अटेम्प्टेड, तो उसमें वो हंड्रेड ऑफ मिस्टेक्स निकाल देगा आपके में, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको पहले सेक्शन ए करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है और एग्जामिनर का भी एक माइंडसेट होता है, ठीक है, सेक्शन ए है, सेक्शन ए को पहले मैं चेक करूंगा, तो वो वैसे ना आंसर अपने माइंड में सेट करके बैठ रखा होता है, ठीक है। सेक्शन ए आपने अटेम्प्ट किया, वो टाइम कंज्यूमिंग होता है, उसको आपने जैसे एज इट इज आंसर्स उसमें पोर्ट्रेट होते हैं, पैसेज अनसीन होता है, पैसेज को रट्टाफिकेशन करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, बहुत ही ईजी मैनर में पैसेज पढ़ो, जो वर्ड्स फैंसी लग रहे हो उसको स्किप करो, आगे बढ़ो, उस पर एकदम स्टिक मत पढ़ कर जाओ यार इस वर्ड का मीनिंग क्या है, नहीं आ रहा पैसेज में भी यही पूछा जाएगा, देख लेना आगे। अभी उसका भी टिकम टिप्स बताऊंगी मैं कैसे उसको सॉर्ट करना है अपने को, ठीक है। पहले तो ये चीज समझ लो, पहले क्या करना है, रीडिंग सेक्शन अटेम्प्ट करना है, बहुत ही ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है वो, ठीक है। सेकंड है अपना राइटिंग एंड ग्रामर। अब राइटिंग में क्या है, राइटिंग हमारा कैसा होता है, राइटिंग हमारा कैसा होता है बच्चों, बहुत ही ज्यादा इसमें क्या होता है, thought process. Thought process process से हम लोग बच्चों क्या समझते हैं, थॉट प्रोसेस मतलब बहुत ही ज्यादा उसमें सोचना पड़ता है, ठीक है। राइटिंग में आपको क्या चाहिए, एग्जामिनर को क्या चाहिए, आपकी क्रिएटिविटी। एग्जामिनर क्या देखेगा, आप कितने क्रिएटिव हो, ठीक है, आप कितना ओरिजिनल कंटेंट बना सकते हो, ठीक है। तो while writing, while attempting the writing section, you need to think. Thought process बहुत लंबा होता है उसका, ठीक है। और जो हमारा रहा ग्रामर, ग्रामर तो यार ग्रामर ही है, english का मेन खेल ही ग्रामर पे है पूरा, ठीक है। और ग्रामर भी इतनी टफ नहीं होती जितना आप लोगों ने सोच रखा है। Grammar is a very very easy portion of English, it's just that you need to understand. एक बार अगर ग्रामर बच्चों समझ गए ना, मैं बता रही हूँ, फुल नंबर उसमें स्कोर करोगे। लिटरेचर में कट सकता है बट ग्रामर में नहीं कटेगा। ग्रामर बस समझने की देरी है, ठीक है। आपने एक बार ग्रामर समझ लिया, ग्रामर में ये चुटकी है यार, चुटकी। आज बच्चों सर झुका के पढ़ लो, मैं बता रही हूँ, आज ग्रामर को सर झुका के पढ़ लो, कल सर उठा के चल पाओगे, कल सर उठा के अपनी जिंदगी जी पाओगे, क्योंकि english में तुम ना मास्टर बन जाओगे। मैं बता रही हूँ, grammar is a very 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 easy portion of English, it's just that you need to understand. कोई भी चीज डिफिकल्ट होती ही नहीं है, हम उसको नहीं पा पाए, हमने उसको डिफिकल्ट बना दिया, ऐसा नहीं है।
डिफिकल्टी तभी होती है जब हम उस चीज को कर नहीं पाते, हम उसको बोलते हैं डिफिकल्ट का टैग दे देते हैं। नहीं, अपने को कोई भी डिफिकल्ट का टैग नहीं देना है। We need to think that grammar को समझना है, ग्रामर क्या है, english का ही पार्ट है, तो ग्रामर को हमें समझना है, दैट्स इट। एक बार ग्रामर का नाउन समझ लिया ना तो वो लाइफ लॉन्ग वही नाउन आएगा, नाउन में कोई चेंजेस नहीं होगा। अगर एक बार ग्रामर का प्रोनाउन समझ लिया ना, लाइफ लॉन्ग वही प्रोनाउन आएगा। अगर एक बार ग्रामर का आर्टिकल समझ लिया ना तो लाइफ लॉन्ग वही आर्टिकल आएगा, कंजक्शन समझ लिया तो वही आएगा बच्चों, कोई चेंजेस नहीं होगा, मीनिंग वही रहेगा, एप्लीकेशन वही रहेगा, बस वर्ड्स और एड ऑन होते जाएँगे थोड़ा और आप लोग होता नहीं जैसे उसको थोड़ा और हाई लेवल से आप पढ़ोगे, बट चेंजेस कुछ नहीं होंगे, उसके मीनिंग्स नहीं बदलेंगे। अगर आपने समझ लिया noun is the name of a person, place, animal, thing, तो लाइफ लॉन्ग वही मीनिंग रहेगा नाउन का। अगर आपने वो चीज फर्स्ट में पढ़ा, सेकंड में पढ़ा, फिफ्थ में भी वही पढ़ोगे, सिक्स में भी वही पढ़ोगे, सेवेंथ में भी वही, इलेवेंथ में भी वही, ट्वेल्थ में भी वही, लाइफ लॉन्ग वही पढ़ोगे आप, ठीक है। हमारा सेक्शन सी क्या है? हमारा सेक्शन सी है लिटरेचर का पोर्शन। ये क्या होता है हमारा? मोस्ट फेमिलियर। हम इस पोर्शन से क्या है बच्चों, बहुत ही ज्यादा हमारी जान पहचान अच्छी खासी हो जाती है। इसके चैप्टर्स हम लोग सब पढ़ चुके होते हैं, हमें चैप्टर्स याद होते हैं, इसकी पोइट्री हमें याद होती है, हमें सब पता होता है। इट्स जस्ट दैट हमें इसके आंसर्स लिखने होते हैं, इसमें हमने ऑथर के बारे में बताना होता है, पोएट के बारे में, ये सब जैसे टिप्स हैं जिसको हम ये सब लिख के अच्छे नंबर स्कोर हो जाएँगे। मोस्ट फेमिलियर पोर्शन होता है, मोस्ट फेमिलियर सेक्शन होता है ये हमारा english के पेपर का। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, लास्ट में अटेम्प्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर पे हम क्या करते हैं अटेम्प्ट, फर्स्ट नंबर पे हम इसको अटेम्प्ट करते हैं, सेकेंड पे grammar and writing and third पे लिटरेचर, ठीक है। इतना समझ में आया अटेम्प्ट कैसे करना है क्वेश्चन पेपर को आपको, ठीक है। और इसी तरह आपको यही स्ट्रैटेजी लगा के पढ़ना भी है, ठीक है। अब लेट्स सी, अब हम लोग पहले देखते हैं रीडिंग पोर्शन को। हम लोग जो रीडिंग हमारा सेशन है इसमें कैसे हमको क्या टिप्स आजमानी है कि वी शुड स्कोर गुड, पूरे साल क्या चीजें फॉलो करनी है रीडिंग सेशन में एक करने के लिए, मास्टर बनने के लिए। फर्स्ट, जब अपने को अनसीन पैसेज मिलेगा, for example you got the question paper, ठीक है, जैसे ही क्वेश्चन पेपर मिला क्या करना है आपको बच्चों, जो अनसीन पैसेज का क्वेश्चन दिया होगा, पहले एक अनसीन पैसेज होगा, ठीक है, for example this is your question paper, ठीक है, ये क्या है हमारा पैसेज दिया हुआ है, ठीक है, एंड, uh, ये क्या है हमारा क्वेश्चन 1, क्वेश्चन 2, क्वेश्चन 3, ठीक है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, ये हमारा अनसीन पैसेज है, अनसीन पैसेज यूपी लिख दिया है, उत्तर प्रदेश में समझना यार अनसीन पैसेज इसका मतलब, ठीक है। और ये हमारे क्वेश्चंस दिए हैं। तो पहले हमें बच्चों क्या अटेम्प्ट करना है, पहले हम क्या करेंगे, इसका हम जो क्वेश्चन वाला पोर्शन इसको हम लोग क्या करेंगे, पहले रीड कर लेंगे, ठीक है।
Read the questions before reading the passage. पहले क्या करना है अपने को, क्वेश्चंस रीड करना है। क्वेश्चन एक बार याद, मतलब याद नहीं करना है, सॉरी, आपको क्वेश्चन क्या करना है बच्चों, पढ़ना है, रीड करना है। एक बार आपने जब क्वेश्चन पढ़ लिया तो आपके दिमाग में क्या होगा, question at the back of the mind आ जाएगा। और जैसे ही आप फिर पैसेज पढ़ोगे, टकाटक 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 मार्क करते जाना पेंसिल से, और फिर उसको उठा के शांति से इधर आंसर्स में डाल देना, you will get the marks. ठीक है, पहले क्वेश्चन रीड करने का इसमें देखो फायदा क्या होता है, जब आप एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, अब फिर जब आप पैसेज पढ़ते हैं ना, ऑटोमेटिकली आपको आंसर मिल जाता है उसमें। आपने जैसे देख लिया कि आपने पैसेज पढ़ा, कोई सा भी पैसेज पढ़ा फॉर एग्जांपल, जब उसका आप, आपने क्वेश्चन पढ़ा किसी भी पैसेज का, जब वो आप पैसेज आप खुद पढ़ोगे ना तो आपको आंसर्स मतलब एक मिनट के अंदर मिलना शुरू हो जाएगा। जैसे आपने पैसेज पढ़ा, फर्स्ट पैराग्राफ आपने पढ़ा ना, आपको मिलेगा अरे यार ये दो क्वेश्चंस तो इसी फर्स्ट पैराग्राफ में कवर हो गए, तो ठीक है, सेकंड पैरा में हमारे दो लास्ट के और कवर हो गए, ये लास्ट वाले में एक आंसर है, ठीक है यार सारे आंसर्स तो मिल गए, एक बार वापस से रीड करके देख लो, सब सेटेड है, ठीक है। बाकी हम लोग आगे की जब वीडियोस बनाएँगे, हमारा बैच स्टार्ट होगा और हम लोग डिटेल डिस्कशन करेंगे इस बारे में। फिलहाल एक रफ आइडिया ले लो क्या करना होता है। As soon as you get the question paper, what you do is you read the questions first and then you read the passage. ठीक है, इस टेक्निक को आजमाना जरूर, मैं बता रही हूँ पक्का काम करेगी, कारगर टेक्निक है ये। Set that time limit. As I told you guys, unseen passage हमारा बच्चों क्या होता है, इसको रेड से लिखते हैं यार, कलरफुल सा हो जाएगा। अनसीन पैसेज हमारा बच्चों क्या होता है, बहुत ही ज्यादा टाइम कंज्यूम करता है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा हमारा वक्त लेता है। तो सेट द टाइम लिमिट, हमें अनसीन पैसेज का क्या करना है, एक टाइम लिमिट, एक वक्त की उसकी लिमिट सेट कर देना है, ठीक है। For each passage, for example दो पैसेज आता है, एक पैसेज आता है, जितना भी पैसेज आता है उसमें करना आपको टाइम लिमिट बांट देना है। अगर एक को हमें बारह मिनट देना है, दूसरे को हमें पैंतालीस, मतलब दूसरे को हमें सॉरी बीस मिनट या तीस मिनट, जितना भी मिनट देना है उसको हमें अकॉर्डिंगली उसको बांट लेना है टाइम को। हमें एक पैसेज पे पूरा अपने एग्जाम के दो घंटे ढाई घंटे नहीं बर्बाद करने हैं, ठीक है, क्योंकि बाकी भी पूरा क्वेश्चन पेपर है। टाइम लिमिट सेट करना बहुत जरूरी है, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। टाइम लिमिट सेट करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। वक्त क्योंकि एग्जाम में ना कैसे भागता है वो तो आप लोग जानते ही हो, ठीक है, मैं भी जानती हूँ यार। Now e learning and practising reading comprehension strategy. अपने को क्या करना है बच्चों, आपको क्या करने का है, अपने लोगों को क्या करने का है, e learning and practice reading. क्या करना है, नॉवेल्स पढ़ो, ठीक है, ज्यादा डिफिकल्ट नॉवेल नहीं उठा लो, महँगी सी नॉवेल यार, नॉर्मल सी नॉवेल जो भी घर में अगर बड़े भाई बहनों की भी लिटरेचर की बुक्स है या नॉवेल आपको जो भी पसंद है, जिस भी राइटर की अगर एग्जाम्पल आपको रीडिंग पसंद है, नहीं भी पसंद है यार पसंद करो रीडिंग, ठीक है। उसमें क्या होगा, इस तरह में आपकी अनसीन पैसेज में हेल्प होगी।
आप जैसे ई लर्निंग आपने नेट पे देखा कोई अच्छा पैसेज आपको दिख रहा है, आप स्क्रॉल कर रहे हो, तो आपने क्या किया, रोज डेली बेसिस पे आपने एक पैसेज सोच लिया मैं एक पैसेज पढ़ूँगा। इसमें क्या होगा बच्चों, आप पैसेज से पता है क्या फेमिलियर हो जाएँगे, आपकी वोकैब जो आपकी वोकैबुलरी वो भी डेवलप्ड होगी, आपको english रीडिंग का एक सेंस आ जाएगा, आपकी स्पीड अच्छी हो जाएँगी english पढ़ने में। तो e learning and practising reading comprehension strategy, आपको मतलब इसको ये चीज ध्यान देना ही देना है कि आप डेली बेसिस पे दो से तीन पैसेज पढ़ रहे हो, दो से तीन नहीं पढ़ पा रहे हो, एक पैसेज पढ़ रहे हो डेली बेसिस पे, ठीक है। एक पैसेज नॉर्मल रीडिंग करने, उसको रट्टाफिकेशन या मगअप उसको करना ही नहीं है अपने को, ठीक है। पैसेज क्या होता है, अनसीन आता है, बिना देखा हुआ, हाँ, तो पैसेज अनसीन आता है उसको रट के करेंगे क्या, कुछ भी नहीं, उसकी कोई मदद ही नहीं होगी उस तरह में हमारी। हमें क्या करना है, अनसीन पैसेज को, अगर हमें अनसीन पैसेज में बनना है सिकंदर, तो हमें क्या करना होगा, डेली एक पैसेज रीड करना है, एक पैरा ही हो, इतना बड़ा सा पैराग्राफ हो, ठीक है, उसको रीड करो डेली। मैं बता रही हूँ आप लोग in a month, in a month तो बहुत ज्यादा है, बट चलो इन अ मंथ मान लेती हूँ, डेली की रीड किया, सैटरडे संडे छुट्टी बनाई, इन अ मंथ आप लोग मास्टर हो जाओगे पैसेज के, ठीक है। बट ये चीज माइंड में सेट करना है कि अपने को रीड करना ही करना है पैसेज। अगर आपने ये तीन टिप्स फॉलो कर ली, I am very sure you will score 95% plus in your English paper, that too in a reading section. Okay, now let's see the next. Now ये हमारा रीडिंग सेक्शन का था, ये अब हमारा कौन सा है, this is for our grammar and writing, हमारा सेक्शन बी जो रहेगा एग्जाम में। देखो सेक्शन बी में क्या होता है बच्चों, सबसे पहले हमें क्या मिलती है, वर्ड लिमिट। हमें सेक्शन बी में क्या मिल रखी है, वर्ड लिमिट ऑलरेडी दे रखे होते हैं, हंड्रेड टू वन ट्वेंटी वर्ड्स ऐसे करके, ठीक है। उस पे आपको क्या माइंड में रखना है, वर्ड लिमिट को बहुत ध्यान में रखना है। अगर फॉर एग्जाम्पल हंड्रेड से वन ट्वेंटी वर्ड्स का है, ठीक है, तो आपको ये चीज ध्यान देनी है, आपको उसमें पूरी कहानी नहीं लिखनी है। आपको क्या करना है, आपको वन ट्वेंटी वर्ड्स के अंदर ही स्टिक करना है, ठीक है। आपको वन ट्वेंटी वर्ड्स के अंदर ही स्टिक करना है। हंड्रेड टू वन ट्वेंटी वर्ड्स दिया है तो हमको वन ट्वेंटी वर्ड्स के अंदर ही स्टिक करना है। ज्यादा लंबी कहानी नहीं लिखनी है एग्जामिनर, क्योंकि बहुत इतना इंटरटेन नहीं होगा आपकी लंबी कहानी देख के, बिल्कुल भी खुश नहीं होगा। देखो writing section is not all about writing, it's about how well you can write, ठीक है। Writing section doesn't mean that कितना लिख सकते हो, कितना लंबा लिख सकते हो, इट्स अबाउट कितना सा आपने लिखा है और कितना अच्छा आपने लिखा है, ठीक है। Writing section is all about that, not about how much you can write. ठीक है, it's not at all about how much you can write, it's completely about how well, how well you can write, कितना अच्छा लिख सकते हैं आप। ठीक है, it's not about how much, कितना ज्यादा लिख सकते हो, it's all about how well, जितना लिखा है वो कैसा लिखा है तुमने। ठीक, और राइटिंग सेक्शन में क्या ध्यान देना है, बट जब आप लिख रहे हो ना तो एक चीज ध्यान देना, अगर आप उस पर कोड्स डाल पाए, ठीक है, अपना जैसे हमको एक पैरा मिला है स्टोरी मिली लिखने के लिए, अगर उसमें हम कोड्स डाल पाए, मुहावरे जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं, क्या होता है, प्लस पॉइंट्स, वहाँ पड़े पड़े पॉइंट्स मिल जाते हैं, पड़े पड़े नंबर्स मिल जाते हैं अपने को। ठीक है, इन चीज का ध्यान रखना। Revision for format at least thrice before appearing in the exam. Exam में अपीयर होने से पहले क्या करना होता है अपने को, जो फॉर्मेट लेटर का एक फॉर्मेट दे रखा होता है, नोटिस राइटिंग का एक फॉर्मेट आपको दे रखा होगा स्कूल ने, वो भी हम डिस्कस भी करेंगे आने वाली आगे वीडियोस में। उसको क्या करना होता है हमें, एटलीस्ट तीन बार, एटलीस्ट बच्चों कम से कम तीन बार तो रिवाइज करना ही करना होता है एग्जाम में जाने से पहले। क्योंकि देखो जब राइटिंग सेक्शन में एग्जामिनर लेटर या तो वो आपकी नोटिस देखता है या तो फिर आर्टिकल राइटिंग जो भी आपको दिया हुआ है, जो भी रहेगा इसमें हमारे सिलेबस में, उसको जब एग्जामिनर पेज पलटेगा यार, वो देखेगा फॉर्मेट जो होगा, जो भी फॉर्मेट होगा उस पर प्लस नंबर्स होते ही हैं, पूरे के पूरे नंबर आपको वहां पे उठा के एग्जामिनर दे देगा। ठीक है, आपको क्या करना है, पहले क्या करना है, आपको एक रफ पॉइंट बना लेना है। ठीक है, रफ पॉइंट्स बना लो, फिर क्या करो, उसको एक प्रॉपर तरीके में अरेंज कर लो। ठीक है, और देन उसको आप क्या करो, फेयर कर लो। देखो रफ पॉइंट्स में हमें कैसे करना है, रफ पॉइंट में देखो आपको ऐसे करना है, मतलब ऐसे करके उसको मतलब ऐसे करके उस पॉइंट्स को सेट करना कि जब आप फेयर राइटिंग कर रहे हो, एकदम फाइनल राइटिंग अपने पेपर में करो, तो आपका इंट्रो हो, तो आपका इंट्रोडक्शन है, फिर आपका क्या हो बच्चों, इंट्रोडक्शन के बाद क्या हो, आपकी मेन बॉडी हो, फिर क्या हो, मेन बॉडी के बाद बच्चों क्या हो, एडवांटेजेस हो उस चीज के, जो भी आपको टॉपिक दे रखा है, फिर क्या हो, डिसएडवांटेजेस हो, और बच्चों फिर क्या हो, कंक्लूजन हो, हम कंक्लूड कर दे, we are able to conclude it, ठीक है। अपने को क्या करना है, ऐसे ही करना है, ठीक है। जब भी हमारा राइटिंग का पोर्शन आता है तो अपने को क्या करना है, इस चीज को दिमाग में बहुत ध्यान से रखना है कि पहले इंट्रो डालें हम, फिर मेन बॉडी डालें, मेन कंटेंट है हमारा उसको हम डालें, फिर एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस थोड़ा सा उसको लाइन अप कर दें, फिर कंक्लूड कर दें। इस तरीके में जब लिखेंगे तो एग्जामिनर आपको फुल नंबर देगा, क्योंकि ये क्या होता है, एक प्रॉपर मैनर होता है, प्रॉपर पैटर्न होता है कंटेंट लिखने का, ठीक। और हमें क्या ध्यान देना है, हमेशा हमारा कंटेंट कैसा होना चाहिए बच्चों, पॉजिटिव। जैसे आप लोग हैं, जैसे हम हैं, पॉजिटिव कंटेंट जिसको पढ़ के एग्जामिनर ना एक होता नहीं लास्ट में एक सेटिस्फैक्ट्री लगे, और आपको भी अपने पैसेज को पढ़ते टाइम एक सेटिस्फैक्ट्री राइटिंग पोर्शन अपना पैसेज जो आपने लिखा है उसको पढ़ते एक सेटिस्फैक्शन लगे कि ठीक है, you have given a positive message. Negative message हमेशा बच्चों एक नेगेटिव इंपैक्ट देता है आपका। यार नेगेटिव लोगों को नंबर भी नेगेटिव ही मिलेंगे, पॉजिटिव लोगों को नंबर ही पॉजिटिव पाओगे, ठीक है, सीधा फंडा है। Positive message will always help you. Okay, so try to give a very very positive message when you are closing your para. Okay, follow these three tips for your section B and you will ace the paper. Now, now we are moving towards the section C, most familiar portion, literature. ठीक है, इसमें क्या करना है, what we need to do is we need to read all the chapters. बहुत ही सीधी सी यार, सिंपल सा फंडा है, चैप्टर सारे पढ़ के जाना अच्छे से, तो सीधी सी बात है यार, पढ़े पढ़े नंबर मिलेंगे ना। Read all the chapter at least one. Exam में जाने से पहले क्या करना है, सारे चैप्टर्स को एक बार पढ़ के रखना है, और पूरे साल जो हमारा फुल ईयर अब चलेगा हमें क्या करना है, चैप्टर्स पढ़ना है। डेली बेसिस पे नहीं पढ़ पा रहे हो तो ठीक है बच्चों, हमने ऐसे अपना दिन डिवाइड कर लिया। मंडे को हमने एम डब्ल्यू एफ क्या किया, चैप्टर्स पढ़ा, हमने टी टी एस क्या किया, हमने पोएम्स पढ़ ली, ठीक है। एम डब्ल्यू एफ मतलब मंडे वेडनेसडे फ्राइडे, टी टी एस मतलब ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे। हमने इसमें क्या किया, हमने इसको पोएम डे बना लिया, ठीक है, और हमने इसको क्या कर लिया, चैप्टर डे बना लिया। ऐसे करके पढ़ा हमने तो बढ़िया तरीके से सारे चैप्टर्स भी रेड हो जाएंगे, सारी पोएम्स भी रेड हो जाएंगे, ठीक है। Now, now what is this, we need to enhance our vocabulary, you need to enhance your vocabulary. अपने वोकैबुलरी को डेवलप कैसे करेंगे, first use English words.
देखो, use English word daily in your life. Use English words daily in your life. रोजाना की जिंदगी में क्या करो, English वर्ड का उपयोग करो, ठीक है। रीड न्यूज़पेपर, कुछ नहीं करना यार, जिस न्यूज़पेपर की कीमत चार रुपए है उसको आप मुश्किल से दिन में चालीस मिनट, बहुत ज्यादा है, दस मिनट पढ़ लो पूरे दिन में, हो जाएगा यार। You will ultimately enhance your vocabulary, vocabulary में बहुत बढ़िया डेवलपमेंट होगा, ठीक है। नाउ ग्रीन लेते हैं यार, ग्रीन अच्छा लगता है। Read newspaper daily and daily learn a new word. रोज एक नया शब्द याद करिए आप English का। Daily if you will learn a new word ना, तो ultimately it will at the end help you in enhancing your vocabulary. Vocabulary हो जाएगी झक्कस झकास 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 झक्कास, ठीक। आपने डेली एक नया English वर्ड सीखा, आपने डेली जो भी वर्ड सीखा उसको आपने डिक्शनरी से अपना रेफरेंस लिया, डिक्शनरी का यूज करिए, जरूर करिए डिक्शनरी का यूज। जो भी आपने वर्ड्स देखा, ज्यादा फैंसी डिक्शनरी का यूज करिए। चलिए इसको हटाते हैं। ज्यादा फैंसी वर्ड्स पे मत जाइए जब आप पेपर लिख रहे हैं बच्चों। जब आपको मतलब ऐसा लग रहा है कोई स्पेसिफिक वर्ड जिसकी स्पेलिंग आपको नहीं आती उसको स्किप कर दो, सिंपल वर्ड्स यूज करो। ज्यादा फैंसी वर्ड्स पे जाने में ना आपको उसमें एरर के चांसेस बढ़ जाते हैं। Use simple words with, with confirm spelling. Spellings आप कंफर्म हो बिल्कुल, गलत स्पेलिंग से ना एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है एग्जाम में, ठीक है बच्चों। So following these tips you will ultimately enhance your vocabulary, and when as soon as your vocabulary enhance, I'm very sure you are going to score very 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 good numbers in your English paper. I'm just saying guys, trust me, सच में बहुत अच्छा स्कोर करोगे। Now tips and tricks, tricks क्या यूज करनी है अपने को। देखो पढ़ाई लिखाई ठीक है, मगर पेपर में क्या होता है, थोड़ी सी साज सजावट की भी जरूरत पड़ती है, पेपर को भी थोड़ा सोलह सिंगार की जरूरत पड़ती है बच्चों। सो, आपको क्या करना है, अब पेपर को तो आप आईलाइनर, मस्कारा, काजल नहीं लगा सकते हो ना, आपको पेपर को क्या करना है, आपको ब्लैक पेन यूज करना है, ठीक है। What you need to do is guys, you need to use the black pen. Black pen use करना है किस चीज के लिए, कीवर्ड्स। कीवर्ड्स मतलब जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हमारे होते हैं, जो थोड़े भारी वर्ड्स होते हैं, उसके लिए हमें क्या करना है बच्चों, कीवर्ड्स यूज करना है। Use black pen for keywords and maintain proper spacing. आपको क्या करना है बच्चों, प्रॉपर स्पेसिंग, जगह प्रॉपर छोड़नी चाहिए आपको, एकदम जैसे ऐसे करके नहीं लिखना है। फॉर एग्जाम्पल रुको रुक के दिखाती हूँ मैं तुम लोग को। My name is, my name is Aqsa Qamar PW. ये तो खिचर पिचर खिचर पिचर खिचर एकदम चिपका चिपका, एकदम चिपका चिपका वर्ड्स लग रहा है ना। देखो स्टिकी स्टिकी, स्पेस ही नहीं है, बिल्कुल स्पेस नहीं है, तो क्या होगा, कट हो जाएगा। यहाँ पे आपको क्या मिलेगा बच्चों, जीरो। आंसर एकदम ठीक होगा तब भी जीरो मिलेगा। What you need to do is you need to write in a proper manner. How? See, my name is, ठीक, see we are having the proper space, ठीक है। स्पेस का बहुत ध्यान रखना है। इसमें क्या मिल जाएगा, फुल दस नंबर मिलेगा आपको, ठीक है। स्पेस का बहुत ध्यान रखना है। Second, use black pens. First तो हमारा था use black pens for keywords and now proper spacing. Now third, underline important points. जो भी हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं उसको क्या करते हैं, स्केल रखा, खींच दिया लाइन, क्या मिलेगा, प्लस पॉइंट्स मिलेगा। ये ट्रिक है, इसको आजमाओगे एग्जाम में देखो अच्छे नंबर आएंगे, मैं बता रही हूँ तुम लोगों को। अंडरलाइन करोगे important points. Now fourth, manage your time properly. देखो बच्चों, टाइम मैनेज करना बहुत जरूरी है। वक्त का management is very very important. वक्त देखो भागता है, time runs, it's all up to you how much you would utilise the time. कितने वक्त में आपने कितना अच्छा आंसर उसमें दे दिया, क्योंकि टॉपर को भी वही नंबर मिलेंगे और आपको भी वही नंबर नहीं मिलेंगे। क्यों? टॉपर को वही वक्त में वो क्या करेगा, वो पूरा अच्छे से आंसर मैनेज कर लेगा, और आप क्या करोगे उस वक्त में क्या करेंगे, आप थोड़ा सा टाइम इधर उधर इधर से बिल्ले की तरह वेस्ट कर दोगे, तो वो नहीं करना है अपने को। अपने को टाइम का बहुत ही अच्छे से प्रयोग करना है, उपयोग करना है, ठीक है बच्चों। So managing your time is very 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 important guys. इधर सेट कर लो, घड़ी लगा के जाना, घड़ी देखते रहना, देखते रहना, देखते रहना, देखते रहना, और एकदम समझ लो घड़ी, ऐसा भी नहीं बोल रहा हूँ घड़ी देखते रहो, घड़ी देख के अपना टाइम प्रॉपरली मैनेज करना।
Silly mistakes, avoid silly mistakes, specially when it's comes to spelling. Spelling mistakes में बहुत नंबर कटते हैं। You need to avoid the silly mistakes. Silly mistake जैसे आपका for example proper noun, what do we understand by proper noun? आपको पता ही होगा, चलो मैं बता देती हूँ, ब्रीफ कर देती हूँ। जब किसी पर्सन, प्लेस, एनिमल या थिंग का नाम की बात हो रही हो, जैसे particularly my name is Aksha Kumar, your name is Avinash, your name is Abhishek, ठीक है बच्चों, तो ऐसे जब बात होती है तो ये जो प्रॉपर नाउन है ये क्या होता है, कैपिटल होता है। हम इसमें अपने माइंड का कैप्स लॉक ऑन कर देते हैं। अगर इसको हमने स्मॉल से लिखा ना, नंबर क्या होंगे, कट जाएँगे। Proper noun is always capital. You can't make such silly mistakes in your paper that would never ever be avoidable by any teacher. ठीक है बच्चों, now so guys here we complete. I hope the concept was very very much clear to you all. जो भी आप लोगों को वीडियो में बताया गया, समझाया गया, मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया हो। सो बच्चों जाने से पहले आपको मैं कुछ लाइंस कहना चाहूंगी। देखो बच्चों, मैं ये चीज मानती हूँ कि अब जो आगे का सफर है वो थोड़ा मुश्किल है, बट देखो तुम्हें डरना नहीं है, डट के सामना करना है। बच्चों एकदम डरना नहीं है, डट के सामना करना है हर चीज का। जो भी प्रॉब्लम्स आएगी उसका बिल्कुल डट के आपको सामना करना है और मैं आपके साथ हूं, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। अपने वाला माइंडसेट में ऐसा बिलीव कर लेना है, इम्पॉसिबल नाम का कोई वर्ड ही नहीं है। ये इम्पॉसिबल क्या होता है अपने को नहीं पता, ठीक है, तुम भी मान लो मैं भी मान ले रही हूँ, इम्पॉसिबल वर्ड का मतलब ही नहीं पता अपने को, ठीक है। हटा दो इस इन्फो, सिर्फ पॉसिबल वर्ड रखो, एकदम भी मत घबराना। फिर से सिक्स में आए हो, बहुत लोगों ने फोन किया होगा आंटी ने, अरे बच्चा भाई पास हो गए अब तो समझ लो बड़ा टफ क्लास है यार, सिक्स्थ आ गया। क्या सिक्स्थ आ गया, यहाँ तुम ट्वेल्थ में भी जाओगे, एकदम टेंशन मत लेना, सब कुछ एकदम बटर के माफिक, एकदम मक्खन की तरह चलेगा। It's just that you need to be very very much clarified in your mind over here. Mindset में बिल्कुल क्लैरिटी रखना है अपने को कि कोई डिफिकल्टी होगी ही नहीं, जो भी होगा, जो भी डिफिकल्टीज आएगी उसको हम सॉल्व करेंगे, कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल बनाएंगे। यहाँ पे मैडम है आपके सामने, आपके साथ हूं मैं, दीदी मैम जो बोलना है बोलो, साथ में जुड़ो, अच्छे से दिल लगा के पढ़ो, एकदम पढ़ाई के पीछे एकदम दीवाने भी मत हो जाओ यार, एंजॉय भी करो, लाइफ भी है, लाइफ एक बार मिली है, एंजॉय भी करना है, उसमें पढ़ाई भी करना है, बट हर चीज हमें क्या करना है बच्चों, बैलेंस करनी है। क्या करना है हमें, बैलेंस मैनर में।
ठीक है। सो जाने से पहले एक लाइन कहना चाहूंगी आप लोगों से, एक दिल की बात मैं यहां से कहूंगी, आप लोग भी यहीं से सुनना। माना कि मुश्किल है सफर, ठीक है, मैं मान रही हूं कि मुश्किल है सफर, पर मेरे मुसाफिर तू सुनिए बात, कहीं अगर तुम रुक गए बच्चों, अगर कहीं भी आप रुक गए तो मंजिल आएगी कहां फिर। कदम कदम बढ़ाए जा, कदम कदम बढ़ाए जा, गगन गगन झुकाए जा, रख हौसला तू कर फैसला, तुझे वक्त बदलना है। तो बच्चों बस इसी जज्बात, इसी जज्बे के साथ मिलते हैं अपने आने वाले अपकमिंग बैचेस में। तब तक के लिए आप लोग सब स्टे ट्यून्ड रहिए। बाय बाय, टाटा, जय हिंद।